जी, राधे राधे, स्वागत है आपका मेरे आज के व्लॉग में। तो कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे अपने घर पर। तो जी आज है संडे और संडे का व्लॉग है ये। मैं जल्दी रोज़ाना की तरह जल्दी ही उठ जाती हूँ। तो बच्चे वगैरह अभी सोए हुए हैं, तो मैंने सोचा चलो मैं उठ ही गई हूँ तो मैं अपने घर का सारा काम जैसे मैं डेली रूटीन में करती हूँ तो कर लेती हूँ। तो सबसे पहले ना मैंने पिया एक ग्लास गर्म पानी, उसके बाद मैं आ गई सीधा बाथरूम में, क्योंकि मैं सबसे पहले ना जिस दिन मुझे अगर वॉश करने होते हैं कपड़े वगैरह तो सबसे पहले मैं मशीन लगाती हूँ ताकि मेरा जो आगे का काम है वो भी होता रहे और मशीन भी चलती रहे। तो सबसे पहले मैंने सारे कपड़े निकाल दिए थे, जो पहले वाइट वगैरह वाले कपड़े होते हैं ना वो मैं वॉश करती हूँ। तो डिटर्जेंट बॉक्स में मैंने डिटर्जेंट डाल दिया था, उसके बाद मैं आ, मशीन को दे दूँगी कमांड, इसके बाद मैं अपना आगे का काम करूँगी। तो मैंने इसको कमांड दे दी है, ये सीधा सूख कर ही निकलेंगे कपड़े। तो चलिए मैं आ गई हूँ ड्राइंग रूम में। यहाँ पे पीहू के पापा ना रात को सब्जी लेकर आए होंगे, तो उन्होंने प्याज यहीं रख दी थी। मैं तो लेट गई थी क्योंकि मुझे नींद आ रही थी। तो अभी मैं सारा ड्राइंग रूम क्लीन करूँगी, जो घर के डेली के रूटीन के काम होते हैं, और इसी तरह मैं अपने कामों को ना मैनेज करती हूँ ताकि जो मेरा टाइम है वो भी सेव हो सके और एक टाइम पे मैं दो से तीन काम कर सकूँ। यही होता है सुपर वुमेन का काम। बिल्कुल जी हाँ। तो जो फालतू का सामान था ना वो मैंने अरेंज कर दिया, जहाँ पर रखने का था वहाँ रख दिया है। अब मैं करूँगी सीधा डस्टिंग। तो मेरा यही रूटीन रहता है, मैं डेली डस्टिंग करती हूँ, तभी मुझे दो से दो घंटे तो लगते ही हैं मतलब प्रॉपर क्लीनिंग और सफाई करने में। तो यहाँ पर मेरा एलईडी वॉल भी थोड़ा सा होली की वजह से भी और वैसे भी थोड़ा सा गंदा भी हो रहा था, तो मैंने सोचा चलो इसको भी अच्छे से क्लीन कर देते हैं डीप। वैसे कई बार मैं नहीं भी करती हूँ, जब मुझे जल्दी होती है ना तो मैं नहीं भी कर पाती हूँ, लेकिन मेरी कोशिश यही रहती है कि मैं डेली क्लीन करूँ, क्योंकि ड्राइंग रूम में ना डस्टिंग डस्ट बहुत आती है, क्योंकि बाहर का जो मेन डोर है ना वो खुला ही रहता है हमेशा, तो डस्ट जो हमेशा इस वाले रूम में आती है, फिर मैं ये वाली विंडो भी ओपन कर देती हूँ, तो डस्टिंग बहुत ज़रूरी है डेली। तो चलिए मैंने ना अंदर दो जहाँ पर बच्चे सो रहे हैं ना वो वाले रूम को नहीं छेड़ा है, जो बीच वाला रूम है ना वहाँ से मैंने क्लीनिंग कर दी है। उस वाले रूम में भी मैंने जो सामान अरेंज करना था, बच्चे क्योंकि वो फैला देते हैं, वो बच्चों का ही रूम है, वहाँ से भी मैं झाड़ू ले आई हूँ निकाल कर। और अब मैंने पूरे ड्राइंग रूम में, किचन में, वैसे पूरा दिन लेडीज़ का बहुत काम हो जाता है सच में, और अगर एक लेडीज़ जल्दी ना उठे तो मुझे नहीं लगता उनके जल्दी काम निमटते होंगे। बाय the way मेरे को तो देखो शुरू से ही आदत है कि थोड़ा जल्दी काम करने की, तो मेरे को ऐसा लगता है कि थोड़ा घर साफ़ हो तो मुझे सब कुछ अच्छा लगता है। फिर हम नहा भी जल्दी लेते हैं, हालांकि मुझे कहीं जाना नहीं होता, बट मेरा यही रूटीन रहता है कि मेरा घर हमेशा साफ़ रहे, कोई आ जाए तो मेरा घर हमेशा साफ़ दिखे, कोई आ गया गलती से, क्योंकि सुबह भी कोई आ सकता है और कोई ना कोई तो मुझे पता नहीं कोई आ भी सकता है या नहीं, लेकिन आपके घर में भगवान ज़रूर आ सकते हैं सुबह सुबह। तो मैं इतनी सुबह तो नहीं कर पाती हूँ, बट हाँ मेरी कोशिश यही रहती है कि जब भी मैं उठूँ उसके तुरंत बाद ही मैं सफाई करती हूँ। नाश्ता वगैरह भी मैं स्किप कर देती हूँ। हाँ कभी मेरे को लगता है कि कोई दिक्कत हो रही है तो मैं नाश्ता कर लेती हूँ, लेकिन बाय the way मैं हमेशा मेरा ये रूटीन है कि मैं सबसे पहले मैं घर की सफाई करूँ। तो ये था मेरा संडे और डेली रूटीन का। तो मैं ना अब नहा कर आ गई थी क्योंकि वर्क मेरा का, सारा ही काम हो गया था और बच्चे भी अभी उठे नहीं थे। तो मेरे बरामदे में धूप आती है नौ नौ साढ़े नौ बजे तक, तो मैंने सोचा चलो यार बाल यहीं पे सुखा लेते हैं क्योंकि आज मैंने हेयर वॉश भी करा था। एंड इसके बाद मैं सीधा आ गई थी किचन में नाश्ता बनाने के लिए क्योंकि बच्चे भी उठ गए थे। और इससे पहले नहाने के बाद ना मैंने दोनों बच्चों को भी नहला दिया था क्योंकि फिर मैंने उनको उठा ही दिया था, काफ़ी देर हो रही थी, उनको भी ब्रश वगैरह करा कर दोनों को नहला दिया था। इसके बाद मैंने आज ब्रेड पकौड़ों का नाश्ता करेंगे हम, और ब्रेड पकौड़े बहुत ही ज़्यादा स्वाद बनते हैं और ये घर के ही ब्रेड पकौड़े हैं, हम लोग घर पर ही बना लेते हैं। ये चटनी भी मैंने दही वाली घर पर ही बनाई थी। तो यहाँ पे मैंने प्लेन वाले ब्रेड पकौड़े भी बनाए थे जो विदाउट आलू के होते हैं ना, वो भी ब्रेड पकौड़े बनाए थे। तो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा स्वाद लग रहे थे, मैं बता नहीं सकती। जिस जितने भी हमारे हाथ के ब्रेड पकौड़े खाए ना, सच में वो दोबारा कहीं और के खाएगा तो उसको हमारे मतलब हमारे टेस्ट की ज़रूर एक बार याद आएगी। मैं अपनी तारीफ़ नहीं कर रही, मतलब मैं ऐसा बताना चाहती हूँ आपको। तो चलिए यहाँ पे ना मेरे कपड़े भी वॉश हो गए थे नाश्ता वगैरह करने के बाद, क्योंकि मेरे मशीन के ना दो ही लॉट लगे थे। मैं कोशिश यही रहती है कि जल्दी से जल्दी मैं कपड़े वॉश करूँ। मैं दो दो दिन बाद हमेशा ही लगा लेती हूँ मशीन, क्योंकि कपड़े मेरे ज़्यादा हो जाते हैं और मेरी मशीन थोड़ी सी छोटी भी है तो ज़्यादा केजी की नहीं है, तो फिर ज़्यादा कपड़े धुलते नहीं हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि जितना काम हो जाए उतना बेस्ट है। और स्कूल की भी ड्रेस धोनी थी क्योंकि कल है लास्ट एग्ज़ाम बच्चों का, तो मैं स्कूल की भी ड्रेस वॉश करके प्रेस वगैरह करके रख दूँगी क्योंकि कल एग्ज़ाम है बच्चों का और आज मेरा थोड़ी ड्यूटी हार्ड रहेगी, इसीलिए मैं आज व्लॉग जो है ना वो दोपहर तक ही शूट करूँगी। कल मिलूँगी मैं बच्चों के एग्ज़ाम में आपको व्लॉग में। तो यहाँ पे दोपहर के लंच की बारी आती है। कंटिन्यूसली मैं काम कर रही हूँ, एक भी टाइम ना मुझे रेस्ट भी नहीं मिला। हाँ जब मैंने नाश्ता करा था ना तो थोड़ी देर मैं बैठ गई थी। तो आज भी मैंने हमेशा की तरह वही जो कुछ भी नहीं बनाया है, तो आज मेरा ना कहीं से आ गया था खाना, तो कढ़ी चावल रखे हुए थे मेरे, वो मैंने गर्म करने के लिए रख दिए और थोड़ी सी पनीर की सब्ज़ी थी। फुलके के लिए मैंने आटा गूंद लिया था, तो फुलके मैं गर्मा गर्म सेकूँगी। एंड जब कहीं से आ जाता है खाना फिर रखा हुआ होता है ना, तो मैं कुछ भी फ्रेश नहीं बनाती हूँ। मेरा यही रहता है कि नहीं, जब पहले जो रखा है ना उसको फिनिश करे। हाँ कोई मना कर देता है जैसे बच्चे कह देते हैं कि हम नहीं खाएँगे हाँ तो मैं कुछ ना कुछ न्यू बना लेती हूँ, बट मेरा यही रहता है कि पहले जो रखा है वो ख़त्म हो जाए। तो यहाँ पे गर्मा गर्म फुलके मैंने सेक लिया, अब मैं प्लेट लगा दूँगी पीहू के लिए, क्योंकि पीहू से वेट ही नहीं हो रहा था कि मम्मी मुझे दे दो, मम्मा मुझे दे दो। तो पीहू के लिए मैंने यहाँ पे प्लेट लगा दी है। एक्चुअली ना सारी चीज़ें ना ठंडी थी तो मैंने हर चीज़ को ना गर्म करा है। जो चावल थे मैंने नॉन स्टिक पैन में रखे हैं तो वो चावल भी ना अच्छे से गर्म हो जाते हैं, बिल्कुल ऐसे जैसे ताज़े बने हों अभी। तो यहाँ पे मैंने पीहू को दे दिया है, मैं अभी सैलड कट कर लूँगी, क्योंकि मैं विदाउट सैलड ना अच्छा नहीं लगता मुझे खाना खाना। और आजकल अब गर्मियाँ भी आ गई तो सैलड भी बहुत ज़्यादा आ रहा है। यहाँ पे ना ये मूली मुझसे टूटी नहीं रही थी, क्योंकि फ्रिज में रखी हुई है ना तो थोड़ी सी ढीली ढीली सी हो गई थी, अजीब सी तो लेकिन वैसे टेस्टी लग रही थी खाने में, मीठी थी। तो यहाँ पे खीरे और मूली का मैंने सैलड बनाया है। प्याज आज मेरा मन नहीं कर रहा था खाने का तो मैंने प्याज नहीं कट की है। तो यहाँ पे फुलके बनकर रेडी हो गए हैं और आप लोग मुझे कमेंट करके नहीं बताते कि आप लोगों को मेरे व्लॉग्स कैसे लगते हैं। प्लीज़ कमेंट ज़रूर करा कीजिए अगर आपको अच्छे लगते हैं तो, अगर अच्छे नहीं लगते हैं तो। बाय the way अभी अभी मेरे को एक न्यू सब्सक्राइबर मिली है, बहुत ही अच्छी हैं, तो उन्होंने बोला कि मैं आपकी नई सब्सक्राइबर हूँ और आ, मैंने आपके चैनल को सब्सक्राइब करा है। तो मुझे बहुत ही अच्छा लगता है जब मुझे कोई कमेंट करके बताता है कि हमने आपके चैनल को सब्सक्राइब करा है या हमें आपके व्लॉग्स अच्छे लगते हैं। इससे ना मुझे प्रेरणा मिलती है, इंस्पायर हो जाती हूँ मैं, मतलब आपके कमेंट पढ़कर मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा मिलता है, एनकरेज करते हो आप मुझे, तो मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। और मुझे अपने डेली व्लॉग्स आप लोगों के साथ शेयर करना काफ़ी अच्छा लगता है। तो आप लोग भी मुझे कमेंट करके बता सकते हो कि आप लोगों को भी अच्छा लगता है मेरे व्लॉग्स देखना। वैसे आप लोग देखते हो, मुझे पता है आप लोगों को अच्छे लगते हैं, तो प्लीज़ जिसे भी अच्छे लगते हैं ना तो कमेंट करना ज़रूर। और मेरे व्लॉग्स अगर आप लोगों का सहयोग रहा, मतलब आप लोगों की हमेशा मेरे साथ रहे, तो क्या पता हमारा मेरा भी जल्दी से चैनल ग्रो करे और आप लोग मेरी एक फैमिली बन जाए। अच्छा लगता है ना जब ज़्यादा सब्सक्राइबर जुड़ते हैं, सब लोग आपको देखते हैं, पसंद करते हैं, तो अच्छा लगता है। तो प्लीज़ जो भी मेरे व्लॉग्स देखते हैं ना, मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करा करें और अपने फैमिली एंड फ्रेंड से भी ज़रूर कहें। तो चलिए बातों ही बातों में ना लंच हम लोगों ने कर लिया था। इसके बाद ना मैं आ, बर्तन वगैरह जो पड़े हुए थे ना उनको भी मैंने धोकर रख दिया था, पूरी किचन क्लीन कर दी थी। और क्या कहते हैं, इसके बाद ना मुझे बच्चों को आज पढ़ाना भी है क्योंकि लास्ट एग्ज़ाम है और हिंदी के एग्ज़ाम में ना बच्चे बहुत गलती करते हैं, मात्राओं की गलती करते हैं। तो ना मैं दोनों वही बच्चों से लिखवा लिखवा के देखती रहती हूँ। मैं ज़्यादा शूट नहीं करती हूँ कि मैं पढ़ा रही हूँ, मैं पढ़ा रही हूँ, फिर थोड़ा सा ये लगता है कि मैं हर टाइम बच्चों को पढ़ाती रहती हूँ। तो मैं पढ़ाना आज ज़रूरी है, तो आज का व्लॉग है ना, मैं दोपहर तक ही शूट करा था और आप इसके बाद मैं बच्चे तो ट्यूशन चले गए थे और उसके बाद मैंने वीडियो को एडिट करा और बैक वॉइस करी, मतलब पूरा एडिट वगैरह करा और आप लोगों तक आज ही इस व्लॉग को पहुंचा दिया। तो आज संडे है, संडे का व्लॉग मैं आपके साथ आज ही शेयर कर रही हूँ। तो मेरी इस मेहनत को थोड़ा सा आप ही प्रेरणा दे सकते हो, प्रोत्साहित कर सकते हो और इसका फल भी आप लोग ही देख सकते हो। तो काफ़ी टाइम हो गया मुझे यूट्यूब पर, <laughs> मुझे सक्सेस तो अभी तक नहीं मिली है, बट कोई नहीं मिलेगी, बहुत ही जल्द मिलेगी, मेरा ऐसा मानना है। तो चलिए यहाँ पर किचन भी क्लीन हो गई है बातों ही बातों में। वैसे मेरी इंस्टाग्राम की भी आईडी है, आप लोग वहाँ पे भी मेरे व्लॉग्स देख सकते हो, मिनी व्लॉग्स, रील्स वगैरह। तो जो लोग नहीं जानते हैं तो वो प्लीज़ देख लें वहाँ पर जाकर। और अगर आपको थोड़ा सा भी व्लॉग अच्छा लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलती हूँ कल।